हेलो एवरीवन, त्यागीदा नाम के सब्सक्राइबर ने मुझे कई बार बोला है कि मैं TRT vs PCT के ऊपर एक वीडियो बनाऊं। त्यागीदा का एक दोस्त है जो एक कॉम्पिटिटिव बॉडी बिल्डर है और उसको अपना मसल मास ना गिरे इसके लिए वो PCT नहीं करता, वो सिर्फ TESTOSTERONE REPLACEMENT THERAPY करता है। TESTOSTERONE REPLACEMENT THERAPY का मतलब ये है कि आप जो अंदर आपका TESTOSTERONE बनता है उसे ना लेकर के बाहर से एक्स्ट्रा TESTOSTERONE और एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस एनहांसिंग स्टेरॉयड को यूज़ करें ताकि आपका मसल मास बढ़े और ना गिरे। वो ऐसा इसलिए करता है ताकि उसने जो हार्ड गेन्ड मसल्स हैं वो डिटीरियोरेट ना हो, क्योंकि जैसे ही हमारे बॉडी में TESTOSTERONE, डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन, प्रोगेस्टेरोन के लेवल्स गिरेंगे वैसे ही हमारे मसल मास डिटीरियोरेट होना चालू होंगे, यानी मसल मास गिरेगा। ऐसा ना होने के लिए त्यागीदा का जो फ्रेंड है बॉडी बिल्डर, वो कंटिन्यूसली किसी ना किसी रूप में कोई ना कोई स्टेरॉयड लेता है अपने मसल्स को प्रिजर्व करके रखने के लिए। ये एक body builder point of view से एकदम सही बात है, बट उसके हेल्थ के लिए बहुत ख़राब है और इसी कारण से bodybuilding को एक डेंजरस स्पोर्ट मानता हूँ मैं। PCT का काम यह है ऐसी दवाइयाँ लेना जिससे कि हमारा इंटरनल TESTOSTERONE लेवल्स बनना चालू हो, फिर से इंटरनल स्पर्म प्रोडक्शन शुरू हो, तो उसको शुरू करने के लिए हम PCT करते हैं। मगर PCT का प्रॉब्लम ये है कि आप इतना ज़्यादा अननेचुरल लेवल्स जो हार्मोन के हैं उससे जो मसल्स बने हैं उसको वो मेंटेन नहीं कर पाएगा, और उसके कारण से जब आप PCT पे आओगे तो आपका मसल ड्रॉप होगा, कुछ भी कर लो आप, क्योंकि देखो आपके अंदर जो TESTOSTERONE के लेवल्स है उससे कम से कम 3 गुना ज़्यादा लेवल्स आप अचीव करते हो नॉर्मल डोजेस स्टेरॉइड्स के लेकर के, तो वो क-, कहीं पे भी उसकी तुलना नहीं। बट PCT क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि PCT करते समय हमारा बॉडी स्पर्म्स भी बनाता है, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन दोनों ही सिक्रीट हो करके वो करस्पॉन्डिंगली हमारे सर्टोली सेल्स और लेडिग सेल्स को जाके मैसेज सेंड करने के बाद वहाँ से TESTOSTERONE और स्पर्म्स बनना शुरू होंगे। सो PCT का एकमात्र फ़ायदा यह है कि वो स्पर्माटोजेनेसिस को प्रमोट करेगा, जो प्रोसेस बंद हो जाता है बॉडी बिल्डर्स के केस में, क्योंकि वो बाहर से जब कुछ लेते हैं तो हाइपोथैलेमस से ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन बनना बंद हो जाता है। उस कारण से PCT बहुत ज़रूरी है। अगर किसी को बाप नहीं बनना, किसी को बच्चा पैदा करने में कोई इंटरेस्ट नहीं, तो PCT का कोई मतलब नहीं है। PCT का दूसरा फ़ायदा यह है कि जो हमारे ऑर्गन्स पे स्ट्रेस आता है ओरल स्टेरॉइड्स लेकर के, जैसे कि स्टेनाजोलोल, फ्लॉक्सीमिस्टेरोन, ऑक्सैंड्रोलोन, ऑक्सीमिथलोन, मिथेंडिनोन, ये जो भी स्टेरॉइड्स है ओरल स्टेरॉइड्स, वो ले करके होता ही है कि हमारा लिवर जो है वो उसको डैमेज पहुंचता है। तो उसके लिए एक समय आता है कि ये सब बंद करना पड़ेगा कुछ टाइम के लिए ताकि लिवर हील हो सके। सो, ये समय देना ज़रूरी है। साथ ही साथ हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ होता है जब हम ज़्यादा steroids यूज़ करते हैं तो वो एक अलग स्टोरी है। मैंने कई बार ये सब मामलों को एड्रेस किया हुआ है। बट यहाँ पे बात यह है कि PCT का एकमात्र मकसद है कि अगर आपको बाप बनना है, अगर आपको आपका वंश आगे बढ़ाना है तो PCT जो ज़रूरी है, नहीं तो आप बॉडी बिल्डर अच्छे बनेंगे, आप अच्छे से अच्छा बड़े मस्कुलर बन जाएंगे, बट एक समय ऐसा आएगा कि प्राइमरी टेस्टिकुलर फेलियर होगा। उसका मतलब आपके अंडकोश ज़िंदगी में वापस बच्चा पैदा करने के सपोर्ट में नहीं रहेंगे, वो वो प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा टोटली। कितना भी PCT कर लो, कितना भी हार्मोन मार लो, कितना भी फर्टिलिटी ड्रग्स यूज़ कर लो, जैसे क्लोमिफिन सिट्रेट है या कुछ भी है, कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला। सो त्यागीदा, ये वीडियो तुम्हारे लिए था और बाकी ऐसे सभी लोगों के लिए जिसको ये दोनों का डिफरेंस जानना हो। सो, दोनों के बीच में सिंपल डिफरेंस है। TRT पूरी ज़िंदगी के लिए होता है, post cycle therapy बीच बीच में स्मार्ट लोग इसलिए यूज़ करते हैं ताकि उनका जो TESTOSTERONE प्लस स्पर्माटोजेनेसिस का फंक्शनिंग शुरू रहे, यानी अंडे जो हैं वो कार्यरत रहें। तो उसके लिए कोई कोई लोग ड्यूरिंग साइकिल भी इंजेक्ट करते हैं F S H, follicle stimulating hormone या तो एच एम जी। ये ये अलग अलग लोग अलग अलग, कोई कोई लोग फर्टिलिटी ड्रग जैसे क्लोमिफिन सिट्रेट लेते हैं, तो ऐसा कुछ भी करके वो चालू रखते हैं ये प्रोसेस को ताकि एफ एस एच जो है हाइपोथैलेमस से सिक्रीट हो और वो मैसेज दे सर्टोली सेल्स को। तो ये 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 अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से अचीव करते हैं स्मार्ट बॉडी बिल्डर्स। और बाकी ऐसे बॉडी बिल्डर्स हैं जो एक दिन अचानक से हॉस्पिटल में पाते हैं अपने आप को और बोलते हैं ये क्या हो गया, तो ऐसा होता है। I hope आपको मेरा ये वीडियो समझ में आया होगा and I have tried my best to, यानी मैं आपको समझा सकूं जो सबसे सरल तरीके से मैंने ऐसा प्रयास किया है। Take care friends, be safe, be strong and have a nice day.